हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है EAGLE IAS the study zone में। तो साथियों, जेपीएससी पीटी ओवर हो चुका है और एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ मार्क्स है वो आप सभी तक पहुंच चुका होगा। अब तक आप सभी को, आप सभी ने अपना आकलन भी कर लिया है। एक एनालिसिस करने के बाद अब मेंस की तैयारी को लेकर के क्या होना है, सजग होना बहुत आवश्यक है, अन्यथा बहुत लेट हो सकता है। याद रखिएगा, जिस प्रकार इसमें आपको सिर्फ केवल एक महीने में ही आपको जेपीएससी देना पड़ा, ठीक उसी प्रकार जो है वहाँ भी आपको बहुत कम समय मिलेंगे। तो जितने भी विद्यार्थी जो अपने आप को 70% तक देख पा रहे हैं पीटी में, वो सेफ जोन में है और उनको जो है मेंस के लिए बहुत जल्द जो है तत्पर तरीके से लग जाना चाहिए। याद रखिएगा, ये सिविल सर्विस के एग्जामिनेशन है, यहाँ हर प्रकार से जो है आपको क्या करना पड़ेगा, एक तो लेखन शैली डेवलप करना होगा, उसके बाद लिखना लिखने लिखने की प्रैक्टिस करनी है, इतना बड़ा सिलेबस है, और उसके बाद आपको उन बच्चों में से सिलेक्शन भी लेना है। तो अभी जो चर्चा का विषय है वो है पेपर थ्री। पेपर थ्री के टोटल DISCUSSION जो है हम लोग करेंगे और आने वाले समय में पेपर का एनालिसिस भी जो है हम अपने यूट्यूब पर करेंगे, ठीक है। तो चलिए पेपर थ्री को लेकर के हम लोग आज एनालिसिस करते हैं। तो पेपर थ्री में SOCIAL SCIENCE का पेपर है, हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी दोनों को मिला दिया गया है। तो झारखंड में जो पेपर है याद रखिएगा वो बहुत बड़ा होता है, हिस्ट्री को भी मर्ज है और ज्योग्राफी भी मर्ज है, मैंने आपको टोटल हिस्ट्री लगभग याद रखिएगा नाइन्टी परसेंट तक हिस्ट्री आपको पढ़ना है, नाइन्टी क्या उससे ज़्यादा ही है, और ज्योग्राफी भी टोटल ही है मान के चलिए, और इसके साथ साथ इंक्लूडिंग झारखंड भी आपको देखना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है मेंस में है, बहुत बड़ा सिलेबस और समय बहुत कम है, और उनमें भी लेखन शैली का डेवलपमेंट अलग से करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए DISCUSSION प्रारंभ करते हैं। याद रखिएगा पेपर को, पेपर थ्री जो SOCIAL SCIENCE है जिसमें हिस्ट्री और ज्योग्राफी है, इसमें हिस्ट्री के लिए क्या है सौ मार्क्स है, ठीक है, और ज्योग्राफी के लिए भी सौ मार्क्स, अर्थात दो सौ के लिए जो है बता रहे हैं कि हिस्ट्री का सौ मार्क्स में बांट दिया गया और ज्योग्राफी को भी हंड्रेड मार्क्स में बांट दिया गया। टाइम इसी तीन घंटे के अंदर में आपको दो सौ का क्या करना होगा, एग्जामिनेशन देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब ये जो सौ मार्क्स का डिटेल है, हिस्ट्री में क्या रहेगा, ज्योग्राफी में क्या रहेगा, फिर इन दोनों का सिलेबस क्या है, उन सभी को लेकर के हम लोग क्या करते हैं, चर्चा करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब देखते हैं कि हिस्ट्री का, आ, हिस्ट्री जब हम लोग हिस्ट्री की बात करते हैं, हिस्ट्री की जब हम लोग बात करते हैं तो उसमें क्या होगा पहले देख लेते हैं। सबसे पहले याद रखिएगा हिस्ट्री की जब हम बात करेंगे तो हिस्ट्री का जो क्वेश्चन नंबर वन होगा वो क्या होगा, कंपलसरी होगा, ठीक है। वो क्या होगा, कंपलसरी होगा, जिसमें कितने क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें दस क्वेश्चन रहेंगे। तो दस को दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दस इंटू टू कितना हो गया, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन होगा। एमसीक्यूज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होगा, जो क्या रहेगा, कंपलसरी, अर्थात आपको ये बनाना ही पड़ेगा, ठीक है। इसे छोड़ने पर आपके मार्क्स कट जाएंगे। तो ये आपको बनाना, नेगेटिव मार्किंग की कोई संभावना नहीं है, याद रखना है। आ, तो इसी प्रकार जैसे एक प्रश्न मैं आपको बता दे रहा हूँ जो कि सेवेंथ जेपीएससी में पूछा गया था।
स्थानीय स्वशासन किसका असाधारण गुण था? और चार ऑप्शंस आपको दिए गए थे, चोल प्रशासन, गुप्त प्रशासन, विजयनगर प्रशासन और मुगल प्रशासन। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, चोल प्रशासन की विशेषता रही थी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, तो इसका उत्तर क्या होएगा ना, चोल प्रशासन। ऐसे ही 10 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, ठीक है। तो 10 और इंटू टू कितना हो गया ना, 20 हो गए। तो हिस्ट्री का जो पहला क्वेश्चन है वो मल्टीपल चॉइस हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं कि दूसरा क्या है। दूसरा सेक्शन जो रहेगा सेक्शन ए जिसे हम कह रहे हैं, इस सेक्शन ए या हम कहेंगे कि हिस्ट्री का जो सेकंड पार्ट है वो लॉन्ग टाइप आंसर होंगे। और ये कितने का होगा, इसमें आपको आंसर करना है, एनी टू आंसर करना है, याद रखिएगा। और एनी टू का मार्क्स क्या होगा, तो 40 मार्क्स करके होगा, अर्थात 40 इंटू टू मिला करके कितने हो गए, 80 मार्क्स के हो गए। और उधर में जो ये एम सी क्यूज है वो कितने हो गए, 20, तो कुल मिलाकर कितने हो गए, 100 हो गए हिस्ट्री के, याद रखिएगा। तो इस प्रकार तो आंसर करना कितना, एनी टू आंसर करना, और वो प्रत्येक कितने मार्क्स के होंगे, 40, तो कुल मिलाकर के हो गए 80 और प्लस हो गए 20, तो 100 मार्क्स का आपका हिस्ट्री हो गया, ठीक है। पूर्ण रूप से आपको पैटर्न समझ में आ गया। पहले question number one compulsory 10 question, two, two marks रहेंगे, 20 हो गए, मल्टीपल चॉइस हो गए, और बाकी जो है लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे जो कि हिस्ट्री के अलग अलग सेक्शन से चार क्वेश्चंस दिए जाएंगे जिन पर आज हम लोग DISCUSSION करें, उनमें से एनी टू आपको बनाना है, ठीक है, जो कि 40 मार्क्स के होंगे। अब आप समझ लीजिए कि शब्दों पर आपको ध्यान देना है, 40 मार्क्स है तो छः सौ से लेकर साढ़े छः सौ तक के वर्ड होने चाहिए, आपको उसी के अंदर में लिखना है। तो मार्क्स के साथ जो है नंबर ऑफ वर्ड्स है उसका कैलकुलेशन भी ध्यान में रखिएगा। एक भी क्वेश्चन अगर आपका छूटा तो आपके 40 मार्क्स कट जाएंगे, तो इन चीज़ों को ध्यान रखना होगा। यहाँ चार ही ऑप्शंस रहते हैं, इसमें कोई सब क्लास सब ऑप्शंस नहीं रहता है। जैसे मान लीजिए कि क्वेश्चन ए का दो और ऑप्शन कर दिया, बीस बीस कर दिया गया, तो हिस्ट्री और ज्योग्राफी में ऐसा कुछ भी नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हिस्ट्री के सिलेबस को, आई होप कि आप लोगों को हिस्ट्री का पूरा सिलेबस समझ में आ गया होगा कि आ, किस तरह से क्वेश्चंस रहेगा। 40 मार्क्स के बारे में लॉन्ग क्वेश्चंस भी मैंने आपको बता दिया। अब देख लेते हैं कि हिस्ट्री के जो सिलेबस है उसको लेकर के डिटेल में चले जाते हैं, ठीक है। चलिए सेक्शन है हिस्ट्री 100 मार्क्स, एंशिएंट्स तो प्राचीन भारत से, Indus valley civilization, origin, antiquity, extinct scholarship, origin of Aryans आएंगे, एंटिक्विटी और stratifications of the Vedic literature, society, economy, religion during early Rigvedic period. Early Rigvedic period को लेकर के करना है आपको, लेटर वाला छोड़ दिया गया है। The Licchavi and their republican constitutions है, लिच्छवी और उसके गणतंत्र जो प्रणाली थी वो दिखाया गया है। The rise of Magadha empire जो है ये भी है। द मयूराज है, एक्सटेंट है, कलिंग वार तो रहेगा ही, अशोक का धम्म रहेगा ही, foreign policy, development of art and culture during the Mauryan period ये भी है।
The Kushanas है, कनिष्क है, कनिष्क का एक्सटेंट ऑफ एम्पायर है, उसके रिलीजियस पॉलिसीज़ है, आर्ट कल्चर्स है, later during the Kushan period है। गुप्ता भी है, extent of empire, development of language, literature, art during the Gupta period. Harshavardhana है, the last great Hindu ruler of northern India, cultural achievement of during this period. The Chola maritime activity in South East Asian countries, Chola administration, art and culture और cultural achievement of the Pallavas. देखिए ध्यान से रखिएगा कि जो चीज़ें छोड़ दी गई है उन चीज़ों को छोड़ना है, ठीक है, पूरा सिलेबस नहीं है, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही जाना है। एकदम बिल्कुल इन बातों का ध्यान रखिएगा। जितने भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं मेंस का, जो सिलेबस में जो पोर्शन लिखा हुआ है उन पोर्शंस पर ही आप अपना लेखन शैली डेवलपमेंट करें। ओरिजिन्स ऑफ आर, तो ओरिजिन्स आर्यों के आगमन को लेकर के जो सिद्धांत दिए गए थे उन सिद्धांतों को ही लिखिए, बाकी सारे पोर्शन छोड़ दीजिए, ठीक है। तो इन पर जो है the Licchavis and their republican constitution, तो लिच्छवियों के जो गणतंत्रात्मक प्रणाली थी उसको लेकर ही लिखिए। ऐसा ना हो कि आप उसके पीटी बेस जो है पढ़ाई करें, वो नहीं होगा। तो इन पर आप जो है लेखन शैली प्रारंभ कर दें, ठीक है। अब देखिए मैं आपको बता दूं कि सेवन जेपीएससी में ही सिंधु घाटी से एक प्रश्न पूछा गया था जो 40 मार्क्स का था, ठीक है। अब चलिए उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन था कि सिंधु घाटी सभ्यता की विशेष प्रभावशाली विशेषताओं की चर्चा करें। Discuss the most impressive feature of Indus valley civilization. इसका ये एकदम सीधा है, इसमें कोई आ, हम आ, इसमें कोई एनालिसिस नहीं करना था, इसमें आपको सिंधु घाटी सभ्यता की प्रभावशाली विशेषताओं को क्या करना है ना, चर्चा करना था। आ, क्वेश्चन ठीक है, आप इन सभी के साथ इसको क्या कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं। तो सेवन जेपीएससी का ये क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखा और I hope आपको एक आइडिया मिल गया होगा। तो ये तो था प्राचीन। प्राचीन से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अप टू प्राचीन के जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है उसे नोट कर सकते हैं कि कौन कौन सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार देखिए ये मेरा मत है और आयोग कहाँ से प्रश्न पूछेगा ये तो कोई भी नहीं बोल पाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। पर पिछले मान लीजिए कि कई जेपीएससी देने के बाद और पीटी लिख, मेंस लिखने के बाद एक अनुभव के आधार पर मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी सिक्स सेवन्थ जेपीएससी का मेंस लिखा हुआ है, उससे पूर्व के जो भी जेपीएससी उनमें भी जो है लिखा हुआ है। तो जो एक आइडिया है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ठीक है। तो कौन कौन से सेक्शन इंपॉर्टेंट है जो हम अपना मत यहाँ पर रख रहे हैं। तो एक ये देखिए इंडियाज वैली सिविलाइजेशन तो काट नहीं सकता है कोई भी, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ओरिजिन्स ऑफ आर्यन ये भी एक इंपॉर्टेंट सेक्शन में आता है, ठीक है। लिच्छवी एंड they are Republican जो कॉन्स्टिट्यूशंस है ये भी है। राइज ऑफ मगध एम्पायर ये तो है ही, इसे लिखना ही है कि मगध एम्पायर का जो राइज हुआ वो किन किन कारणों से हुआ। यहाँ गंगा नदी के तट का एक क्या था, एक बड़ा कम्युनिकेशन सेंटर था। यहाँ लोहे जो झारखंड में जो लोहा मिल रहा है ये भी एक विकास का क्या है बहुत बड़ा कारण है। तो इन चीज़ों को आपको क्या करना होगा, रखना होगा कि मगध एम्पायर ही क्यों महाजनपदों में से बाद में इतना ऊंचा चला गया कि भारत की, भारत के तौर पर जो है किससे जाना गया ना, मगध को, मगध को ही भारत के तौर पर जाना जाने लगा, ठीक है। चलिए the rise of Magadha empire तो आएगा ही, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं द मयूराइज। देखिए मयूर अशोका के, अशोका पर अगर हम लोग चर्चा करेंगे तो आप सभी को मालूम है कि अशोका का धम्म सबसे ज़्यादा है और फॉरेन पॉलिसी जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Development of art and architecture during the Mauryan period, ये एक इंपॉर्टेंट सेक्शन भी है, क्योंकि यूपीएससी में भी जो है आर्ट एंड कल्चर को लेकर के एक अलग सेक्शन ही बन गया है, अब उस पर ज़्यादा फोकस रहता है, होने लगा है धीरे धीरे। तो आर्ट एंड कल्चर पर जो है मयूरायन की कला ईरान की कला के साथ कैसे मैच करती है, तो इन पर उनकी समानता और विषमताओं पर हो सकता है प्रश्न आ जाए। बोधिसत्व की इस तरह की कल्पना जो है क्या है, इन पर भी चर्चा हो सकता है। अशोक का धम्म पर भी जो है क्या पूछा जा सकता है ना, प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इन सभी चीज़ों के साथ हमारे साथ जुड़े रहिए, कई हिस्ट्री के प्रश्न जो है मैं आपके सामने DISCUSSION करूंगा। कुषाणा से कनिष्क, कनिष्क के समय में जो बुद्ध का जो प्रचार हुआ था, बुद्ध संस्कृति का जो प्रचार हुआ था, उसकी रिलीजियस और development of art and culture ये भी इंपॉर्टेंट है। गुप्ता भी इंपॉर्टेंट है, गुप्ता, गुप्ता में भी पढ़ना है आपको, ठीक है। लैंग्वेज लिटरेचर, हाँ क्यों, क्यों इसे जो है सबसे आ, क्या कहा जाता है ना, सबसे महान युग कहा जाता है, किसके दृष्टिकोण से, लैंग्वेज और लिटरेचर के दृष्टिकोण से। तो ये प्रश्न कई बार रहता है, तो इसे ही पढ़ना है और इसे ही लिखना है आप लोगों को, ठीक है। हर्षवर्धना, हर्षवर्धना के अचीवमेंट को लेकर के प्रश्न पूछा जा सकता है, या उस काल के दौरान उन्होंने जो बौद्ध धर्म के लिए जो उन्होंने काम किया उस पर प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। चोला को लेकर के तो देखिए चोला पर तो प्रश्न ही प्रश्न है, चोला पर प्रश्न पूछा भी जा चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है चोला का। चोला वाला पार्ट बहुत अच्छे से कीजिएगा। एक तो इसके लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को लेकर के प्रश्न पूछा जा सकता है, दूसरा क्या है ना, साउथ एशियन जो है, ईस्ट एशियन, ईस्ट एशियन कंट्रीज में जो रिलेशन है उस पर भी जो है प्रश्न पूछा जा सकता है। चोला के दौरान जो आर्ट एंड कल्चर है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चोला को लेकर के देखिए प्रश्न पूछा जा चुका है ऑलरेडी, और ये प्रश्न कब पूछा गया वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये पूछा गया था सिक्स्थ जेपीएससी में प्रश्न पूछा गया था, और क्या प्रश्न था वो मैं आपके सामने बहुत जल्द DISCUSSION के लिए लेकर के आऊँगा। सिक्स जेपीएससी का प्रश्न आ, प्रश्न था कि चोल शासकों की स्थानीय शासन प्रणाली की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। Describe the main feature of local administration of Chola rules. ये पहला क्वेश्चन था, 40 मार्क्स के क्वेश्चन थे। तो चोला के जो क्वेश्चन है वो सिक्स जेपीएससी में पूछ दिए गए, और सेवन जेपीएससी में कहाँ पूछ दिए गए, ध्यान से देखिए सेवन जेपीएससी में कहाँ पूछ दिए गए, तो वो हो गया इंडस वैली सिविलाइजेशन से पूछ दिए गए। तो दो पार्ट तो हो गया है, आगे का पार्ट आपको करना पड़ेगा इन दोनों पार्ट को समाहित करते हुए, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए हिस्ट्री पेपर का एनालिसिस बहुत जल्द हम करेंगे सिक्स और सेवन को लेकर के, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। तो ये तो था प्राचीन। मिडिवल की बात कर लेते हैं। The Arab invention of India है ना, अरब का आक्रमण, गजनवी का आक्रमण, दिल्ली सल्तनत है, मार्केट एंड मिलिट्री पॉलिसी। तो आप सभी को मालूम है कि अलाउद्दीन खिलजी का जो मार्केट पॉलिसी और मिलिट्री पॉलिसी है वो जो है आता ही है और इस पर प्रश्न बनता है। और उपोटियन पॉलिसी पर तो क्वेश्चन बन चुका है, ये देखिए ये क्वेश्चन ऑलरेडी बन चुका है। याद रखिएगा कि मोहम्मद बिन तुगलक को लेकर के सिक्स जेपीएससी में क्वेश्चन बन चुका है, ठीक है। सिक्स जेपीएससी में ऑलरेडी जो utopian policy of Mohammad bin Tughlaq पर क्वेश्चन बन चुका है। और क्वेश्चन क्या था वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मोहम्मद बिन तुगलक के सांकेतिक मुद्रा नीति का आलोचनात्मक परीक्षण करिए, ठीक है। Critical analysis examine sorry critically examine the policy of token currency of Mohammad bin Tughlaq, ठीक है। तो यहाँ से सिक्स जेपीएससी से प्रश्न पूछा जा चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Religious movement, Sufism, Bhakti movement, dawn of new Islamic culture, Indo Islamic architecture, development of Urdu and Hindi language, the Mughal first battle of Panipat, achievement of Sher Shah Suri. Sher Shah Suri के टॉपिक पर ध्यान दीजिएगा क्योंकि इसका लगाव झारखंड से पड़ता है, तो इन सब चीज़ों को देखना है। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ जागीरदारी, जागीरदारी और मनसबदारी सिस्टम को देखना है, ये तो यूपीएससी लेवल तक भी इसका बहुत इंपॉर्टेंस रोल है। औरंगजेब की रिलीजियस और राजपूत पॉलिसी, बिल्कुल ये देखना ही है, ये ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। मुगल आर्किटेक्चर और पेंटिंग जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी सोशियो इकोनॉमिक पॉलिसी भी इंपॉर्टेंट है। इन सभी चीज़ों को देखना है आप सभी को, ठीक है। द राइज ऑफ मराठास बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिए द राइज ऑफ मराठा, कई प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस पर ये आ, ये मेंस के दृष्टिकोण से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे मॉडर्न, तो ये मिडिवल से भी आपका कितना क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन रहेगा फोर्टी मार्क्स के। इतने इतना सिलेबस पढ़ने के बाद आपको एक ही क्वेश्चन लिखना है, फोर्टी मार्क्स का लिखना है, साढ़े छः सौ, छः सौ, साढ़े छः सौ शब्दों के रहेंगे, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो कोई दो लिखना है, या तो आप प्राचीन और मिडिएवल को दोनों को सिलेक्शन कर लीजिए, या मॉडर्न और मिडिएवल को सिलेक्शन कर लीजिए। तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपको सिलेक्शन किस पे करना है। हिस्ट्री के चार पार्ट है, चार पार्ट में आप कौन से पोर्शन को लेकर मेंस देने जा रहे हैं, इस बात को जरूर तय कर लें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मॉडर्न पीरियड में भी beginning of the European settlements, European settlement से शुरू हो रहा है, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर है। Tribal cultural renaissance, revolt of revolt of 1857, social movement है, ब्राह्मण समाज, आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन ये है। Social reform movement in Muslim community, Wahhabi movement, Aligarh movement है। Struggle for rising women status, evolution of sati system, widow marriage act, consent bill है, फीमेल एजुकेशन है, लैंड रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन है, British rule, permanent settlement, ryotwari, Mahalwari, सारे इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न के तो सारे पार्ट ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये ये वाला सेक्शन, ये वाला सेक्शन काफ़ी क्या होता है, आ, कई बार मिलता भी नहीं है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक तो इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस वाला, ये देखिएगा, इसे अगर यहाँ से प्रश्न पूछा पूछ पूछा पूछा नहीं पूछा जा चुका है ऑलरेडी, इसलिए इन पर हम चर्चा कर रहे हैं कि इस पार्ट पर प्रश्न पूछा जा चुका है। बहुत जल्दी आपके सामने प्रश्न भी आ जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। दूसरा ये जो सेक्शन है the partition of the partition of India and its consequence, ये जो देख रहे हैं ना, इन चीज़ों को भी ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है, देखा जाता है कि बाद का सेक्शंस की तैयारी बहुत कम बच्चे करते हैं, तो उस पर जो है आयोग ध्यान देकर के प्रश्न पूछ देता है, तो ये भी देख लीजिएगा। मॉडर्न का पूरा पोर्शन तो है ही, बट आफ्टर इंडिपेंडेंस के साथ जो है बांग्लादेश जो फ्रीडम मूवमेंट है वो वाला भी आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या कुछ है। नेक्स्ट हो गए आपके हिस्ट्री ऑफ झारखंड। तो एक क्वेश्चन तो आपको झारखंड से रहेंगे और झारखंड में आपको सब कुछ देखना है। जैसे ये पोर्शन है, आप जेएसएससी और जेपीएससी, जिन लोगों ने जेएसएससी दिया, जिन लोगों ने जेपीएससी दिया, उनकी एक अनुभव तो हो चुका है, अब उनको सिर्फ लिखना पड़ेगा। आदि धर्म सरना धर्म को लेकर के आपको लिखना है, राइटिंग करें। कॉन्सेप्ट ऑफ संविधान, संविधान की कॉन्सेप्ट, उनकी मुख्य क्रिया क्या है, नागपुरिया लैंग्वेज को लेकर जो इमरजेंस हुआ है उस पर आपको लिखना है। ट्राइबल रिवॉल्ट इन झारखंड, इतने सारे ट्राइबल रिवॉल्ट्स हुए, सारे आ, आ, कैसे जो ट्राइबल रिवॉल्ट हुए उनको लेकर के लिखना है। नेशनल स्ट्रगल है, बिरसा मूवमेंट तो सबसे इंपॉर्टेंट है, और पिछले सिक्स प्लस सेवेंथ याद रखिएगा दोनों में पूछ चुका है ये ऑलरेडी। ताना भगत मूवमेंट है, फ्रीडम मूवमेंट ऑफ झारखंड। तो एक एनालिसिस आपको खुद से करना पड़ेगा कि आने वाले टाइम में जो कमिंग जो जेपीएससी का मेंस होने जा रहा है उस पर कौन सा पोर्शन हिट करने जा रहा है, जे चाहे वो झारखंड का सेक्शन हो चाहे वो हिस्ट्री का कोई भी पोर्शन हो। ये एक आइडिया लगाकर आपको इतने कम समय में तैयारी करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपका सिलेक्शन तय होना चाहिए हमारे साथ, और साथ में हमारी शुभकामनाएं भी आपके साथ है। हमें सेवेंथ लिखने का मौका मिला था, लेकिन उसके बाद हमारा एज ही क्रॉस हो गया और हम जो है पिछले दो साल से जो है आप सबके सामने जो है GOPAL GHOSH के नाम से यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए, तो अब हिस्ट्री के पोर्शन कंप्लीट हो गए। तो एक बार आ, सारे हमारे युवा भाई देख लीजिए, फिर से एक बार मैं डील कर देता हूँ हिस्ट्री को, शॉर्ट में बता देता हूँ कि क्या कुछ हिस्ट्री में आपको देखना है। हिस्ट्री सौ मार्क्स करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया, twenty marks, ten into twenty marks के ऑब्जेक्टिव रहेंगे और फोर्टी मार्क्स में दो लिखना है, एनी टू लिखना है। हिस्ट्री के चार सेक्शन में, या तो एंशिएंट मिडेवल आप चूज कर ले, फोर्टी फोर्टी एक ही मिलेगा, नो सब, इसका कोई सब क्लॉज मतलब नहीं रहेगा, अर्थात एक फोर्टी को ट्वेंटी ट्वेंटी में डिवाइड नहीं रहेगा, ध्यान में रखिएगा। फोर्टी का सिर्फ एक ही क्वेश्चन रहेगा। तो या तो आप मिडेवल और प्री ले ले, या तो आप मिडेवल मॉडर्न ले ले, या मॉडर्न या झारखंड ले ले। लेकिन एक बात ध्यान में हम आपको बताना चाह रहे हैं, कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे साथ भी धोखा हुआ है सिक्स्थ में। आ, हमारी हमने भी इसी मैकेनिज्म को लेकर तैयारी कर कर जा, हम जाते हैं, कई बच्चे जाते हैं कि हम कोई दो पोर्शन चूज़ कर लें। अगर मान लीजिए कि उन दोनों प्रश्नों में प्रश्नों का जो लेवल है वो थोड़ा अगर आउट चला गया है, अप्लाइड टाइप का हुआ, तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा। इसलिए आप एक मूलभूत, जिसको हम कहेंगे कि जो है मूलभूत जो हिस्ट्री का पार्ट है उसमें से आपको चूज़ करके उनकी तैयारी रखनी होगी। चारों सेक्शन में आपकी तैयारी होनी चाहिए। कोई भी सेक्शन जिसमें आप बेहतर कर सकते हैं उन दोनों सेक्शन को लेकर के आगे बढ़ जाइए, ठीक है। तो चलिए आगे जब प्रश्नों का एनालिसिस करेंगे तो उन पर और भी डिटेल चर्चा करेंगे। चलिए अब जियोग्राफी को लेकर के बात कर ले। जियोग्राफी का सिलेबस क्या रहेगा?
एज यूजुअल जैसे हिस्ट्री का था, यहाँ भी जो है आपका क्या रहेगा ना, ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे मल्टीपल चॉइस, और जो चार सेक्शन हैं हमारे उन चारों सेक्शन से एक एक क्वेश्चन आएंगे। तो ये फिजिकल ज्योग्राफी से कितना आएगा ना, एक क्वेश्चन आएगा, कितने मार्क्स का आएगा, फोर्टी मार्क्स का आएगा, ठीक है। आ, पिछले बार का अगर हम आपको एक क्वेश्चन के बारे में मैं आपको बता दे रहा हूँ कि पिछले बार अर्थात सेवन जेपीएससी में जो है आ, क्या आया था पिछली बार का, मैं एक क्वेश्चन आपको बता देता हूँ। हालांकि जब मैं पेपर ले करके आऊँगा तो आपके सामने तो उनको लेकर के डील करूँगा। जैसे देखिए मैं एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में बता देता हूँ। बेगनर का बेगनर के अनुसार महा बेगनर के अनुसार महाद्वीप प्रभावित हुए। ऑप्शन ए भूमध्य रेखा एवं उत्तरी ध्रुव की ओर, ऑप्शन बी भूमध्य रेखा एवं पश्चिम की ओर, ऑप्शन सी भूमध्य रेखा एवं दक्षिण ध्रुव की ओर, और ऑप्शन डी भूमध्य रेखा एवं पूर्व की ओर। तो ये तो हो गए मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन है, ठीक है। और फिजिकल की अगर हम लोग बात करें कि फिजिकल में और क्या पूछा जा सकता है, तो देखिए फिजिकल में जो है साइक्लोन को लेकर के, ट्रॉपिकल साइक्लोन को लेकर के प्रश्न पूछा गया था, उष्णकटिबंधीय चक्रवात को लेकर के पूछा गया था प्रश्न। तो समझ में आ रहा है आपको किस प्रकार के प्रश्न होगा, और एक क्वेश्चन रहेगा फोर्टी मार्क्स का, उससे को आपको डील करना है, ठीक है। चलिए, तो सिलेबस क्या है, origin and evolution of earth, interior of earth. तो चाहे चूंकि मैंने आपको बताया कि ट्रॉपिकल जो साइक्लोन उसको लेकर के पूछ दिया है, कई बार करेंट सिनेरियो को देख करके पूछ दिया, चूंकि ट्रॉपिकल साइक्लोन ज़्यादा आ रहे थे तो उस पर प्रश्न पूछ दिया। Origin and evolution of earth है, interior of earth, Wegener, continental drift, continental drift तो काफ़ी, ये थ्योरी काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरी माना जाता है। प्लेट टेक्टोनिक पार्ट काफ़ी माना जाता है, इंपॉर्टेंट है। अर्थक्वेक और सुनामी, ये दोनों को देख लेना है। इसके अलावा जो वेदरिंग और मास प्रोसेस है इसे देख लीजिएगा। पेंक और डेविस के आइडियाज़ जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं इस सेक्शन में, है ना, वो भी आपको देख लेना है। वेदरिंग और मास में तीनों देख लेना है आपको कि वाटर का देवा जो वेदरिंग और जो वेदरिंग हो रहा है उसके हिसाब से, या डिपोजिशन जो लैंड फॉर्मेशन हो रहा है, एयर का जो डिपोजिशन लैंड फॉर्मेशन हो रहा है, और साथ में जो है आपका जो सलाइन अर्थात समुद्री पानी से जो लैंड फॉर्म फॉर्म हो रहा है वो भी आपको देखना है, ठीक है। इसके अलावा insolation heat budget of earth छोटा है लेकिन क्या है काफ़ी अच्छे तरीके से लिखा जा सकता है। सवाल ये कि 40 मार्क्स में इसको कैसे मैनेज करना है ये आपके ऊपर है, आप उसी हिसाब से अपना लिख लिख करके जो है प्रयास करें, ठीक है। हो सकता है कि कोई दो चीज़ मर्ज कर दे, जैसे मान लीजिए कि composition structure and strati stratifications of atmosphere को इंसोलेशन ऑफ हीट बजट के साथ जोड़ दिया गया और उसे फोर्टी मार्क्स बना दिया गया, तो ये हो सकता है। Air mass and air front, ये तो काफ़ी जो है ध्रुवीय जो है है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन माना जाता है ज्योग्राफी का, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा क्लाइमेट तो पूछ कोपेन और इसके साथ थॉर्नवेट, ये दोनों पढ़ना है, और इसमें फोर्टी मार्क्स से लिखने के लिए बहुत कुछ है। आ, तो कोपेन और थॉर्नवेट का खूब प्रैक्टिस कर लीजिए कि अगर आए तो छोड़ना नहीं है। हालांकि पिछले दो एग्जामिनेशन का हमारे पास अनुभव रहा है और उस पर हमने देखा है कि ट्रेंड क्या होता है ना, ट्रेंड ध्यान में रखिएगा, ट्रेंड जो ट्रेडिशनल परंपरागत जो प्रश्न है उसे छोड़ दिया गया है। अब ज़्यादातर ट्रेंड क्या आ रहे हैं ना, ज़्यादातर थोड़े एरियल टाइप के क्वेश्चंस जो है आ रहे हैं। फिर भी जिन चीज़ें जो है सिलेबस में वो आपको एक्यूरेटली जो कुछ है उसे आपको तैयार करना है। कोपेन और थॉर्नवेट कंप्लीट कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सेकंड में, physical and Indian human geography of India. तो ह्यूमन ये जो सिस्टम है, ड्रेनेज सिस्टम्स है, हिमालयन एंड पेनिनसुलर का जो ड्रेनेज सिस्टम अर्थात नदियों का जो अपवाह तंत्र है, आ, ये दो तंत्र पाए जाते हैं, दक्षिण का उसके साथ उत्तरी तरह का, उत्तर का, इन दोनों तंत्र के बारे में। इंडियन मानसून देखिए कॉपेन और यहाँ पर जो है यहाँ पर है टिवार्था, दो ध्यान में रखिएगा। ऊपर में कॉपेन और थॉर्नवेट का क्लासिफिकेशन और इंडियन मानसून में आपको ट्रिवार्था पढ़ना है, कॉपेन और ट्रिवार्था को लेकर के आपको पढ़ना है। Green revolution and it impact on major crops of Indian food scarcity. देखिए हाल ही में जो है एम एस स्वामीनाथन को क्या मिला है, आपने देखा कि उन्हें पद्म जो है पुरस्कार दिया गया है। तो आ, हो सकता है कि यहाँ से जो है आ, क्या पूछा जाए ना, प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Natural forest type distributions, conservation of, अर्थात जंगल कितने, वनों के प्रकार को लेकर के प्रश्न पूछा जा सकता है, मिट्टियों के प्रकार को लेकर के। तो ये चीज़ें हैं, इन्हें आपको देखना है। पॉपुलेशन एनवायरनमेंट डेवलपमेंट, पॉपुलेशन का जो ट्रेंड होता है, जो लॉ है, उससे पूछा जा सकता है कि पॉपुलेशन किस आधार पर बढ़ रहा है, ठीक है। टाइप ऑफ सेटलमेंट से देखिए, टाइप ऑफ सेटलमेंट से प्रश्न पूछा जा चुका है और प्रश्न पूछा गया था, हालांकि ये झारखंड से जुड़े हुए थे कि झारखंड में ग्रामीण अधिवासियों के प्रकारों की प्रकारों की व्याख्या कीजिए, तो ये झारखंड से जुड़ा हुआ सेक्शन था। तो इन दोनों सेक्शन से आपके एक एक क्वेश्चन आएंगे, फोर्टी मार्क्स में आपको चूज़ करना है अपने हिसाब से क्या बना ले, आप डेटा बना ले कि आप कौन कौन सा सेक्शन करके जाएंगे। पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र को जरूर देखें, याद रखिएगा। सिलेक्शन करवाने का एकमात्र उपाय यही है। सेकंड हम कहेंगे कि सेकंड जेपीएससी से लेकर आपको सेवन जेपीएससी के प्रश्नों का खूब एवोल्यूशन करना होगा और उन्हीं टॉपिक पर ज़्यादा से ज़्यादा राइटिंग लिखनी है आपको, ठीक है, तब आपका सिलेक्शन तय हो जाएगा। Natural resources of India, development of utilisation, पिछले कुछ वर्षों में ये सेक्शन काफ़ी उभर करके आया है और यहाँ काफ़ी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो इस पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि ये सेक्शन आपका कंप्लीट होना चाहिए। जियोग्राफी ऑफ झारखंड, एक क्वेश्चन तो झारखंड से रहेगा, जैसे मैंने आपको बताया कि झारखंड में ग्रामीण आदिवासी को प्रकार बताइए, तो ये तो सिक्स्थ में पूछा गया था। इसी तरीके सेवन्थ में भी पूछा जा सकता है। अब इसको लेकर के आप जो है राइटिंग प्रैक्टिस करिए। अधिवास है, दामोदर सुबर्ण रेखा जो वैली प्रोजेक्ट है उसको लेकर के आप लिखिए। कोल के बारे में पूछा गया था सेवन जेपीएससी में कि कोल का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको लेकर के लिखना है, तो उसको लेकर के आप क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन लिख सकते हैं। तो ये था, याद रखिएगा साथियों, ये दो पेपर आज सॉरी पेपर थ्री का टोटल जो है हमने DISCUSSION किया, कुछ क्वेश्चंस भी आपके सामने रखे। आने वाले समय में मैं आपके लिए जो है क्वेश्चंस का एनालिसिस लेकर के हम आएंगे और उससे आपको पूर्ण रूप से क्लियर हो जाएगा कि कैसे जो है पूर्व में क्वेश्चन पूछे गए हैं JPSC MAINS में। हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।